नमस्कार दोस्तों, अभी तक आपने e shram कार्ड के बारे में तो सुन ही लिया होगा और शायद कुछ लोगों का तो अपना कार्ड बन भी गया होगा। जिन लोगों का बन गया है उनके लिए बहुत अच्छी बात है और जिन लोगों का नहीं बना है तो फटाफट से जाइए और अपना कार्ड बनवा लीजिए। और इसी से रिलेटेड आज मैं आपको पांच क्वेश्चनों के आंसर करने वाला हूं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। उन इन क्वेश्चनों के अलावा अगर आपके मन में भी कोई अतिरिक्त क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर पूछ लेना, मैं नेक्स्ट वीडियो उसके ऊपर बना दूंगा। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि क्या जो किसान होते हैं, जो farmer होते हैं, इस कार्ड को बनवा सकते हैं? तो दोस्तों, अगर मैं आपको एक शब्द में इसका आंसर दूं तो मेरा आंसर रहेगा नो। किसान इस कार्ड के लिए नहीं बनवा सकते, इसके लिए वो पात्र नहीं है। हाँ, अगर आप एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोई काम करते हो, अगर आप खेतीबाड़ी में काम करते हो, आप एक श्रमिक हो, तब आप इस कार्ड को बनवा लीजिए। या फिर इस प्रकार के कोई किसान जिनकी कोई भी उनके नाम से ज़मीन नहीं है, हाँ वो किसान तो हैं लेकिन उनके नाम से कोई भी ज़मीन नहीं है, वो ओनली एक श्रमिक के तौर पर काम करते हैं खेतीबाड़ी में, तो उनका कार्ड बन जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन वो पूरी तरीके से किसान है, उनके नाम पर खेतीबाड़ी की ज़मीन है, तो इस कार्ड के लिए वो पात्र नहीं है। फॉर एग्जांपल के लिए मेरे जो फादर हैं वो एक किसान हैं, वो एक farmer हैं और उनके ही नाम से अभी भी ज़मीन है, वो खेतीबाड़ी करते हैं, तो उनको ये कार्ड के लिए नहीं बनवाना बनवाना चाहिए, वो इस कार्ड के लिए पात्र नहीं हैं। तो दोस्तों, आप लोगों का दूसरा क्वेश्चन ऐसा रहता है कि e shram कार्ड बनाने के लिए कितना पैसा देना पड़ेगा। या फिर इसी में एक और क्वेश्चन मैं ऐड कर देता हूं कि हमने तो csc center वाले के पास से जाके बनवाया है और उन्होंने हमसे पैसा ले लिया है। तो मैं आपको बता देता हूं, अगर आप खुद से अप्लाई करो चाहे आप csc center वाले से बनवाओ, कार्ड बनवाने का आपको कोई भी चार्ज नहीं लेती है govt. कार्ड बनवाने का ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, फ्री में आपका कार्ड बन जाएगा। लेकिन इस बात को खास करके आपको ध्यान रख लेना है कि मान लीजिए आप खुद से अपना कार्ड बनाते हो और आप उसको डाउनलोड करते हो तो हार्ड कॉपी प्रिंट कराने के लिए आपको कहीं ना कहीं किसी भी शॉप में तो जाना पड़ेगा, और अगर आप कराते हो किसी शॉप में जाके प्रिंट तो आपको उसका प्रिंट का चार्ज तो देना पड़ेगा। इसलिए जो csc center वाले होते हैं कार्ड बनवाने का तो कोई भी चार्ज नहीं लेते हैं, जो भी चार्ज लेते हैं उसको डाउनलोड करते हैं, इसके बाद से प्रिंट करते हैं और प्रिंट करने के बाद वो लेमिनेशन करके हार्ड कॉपी आप लोगों को देते हैं। इसलिए वो लोग तीस से पचास रुपये तक का चार्ज कर लेते हैं, बाकी कार्ड बनवाने का तो कोई भी चार्ज नहीं है। तो दोस्तों, अब अगला क्वेश्चन इस प्रकार से आता है कि किस एज तक के जो श्रमिक होते हैं इस कार्ड को apply kar sakte hain। तो इसका आंसर रहेगा सोलह साल से लेके अगर आप फिफ्टी नाइन ईयर्स के हैं तो आप इस कार्ड को बनवा सकते हैं। एक और क्वेश्चन इसी प्रकार से आता है कि इस कार्ड को बनवाने के लिए हमको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपके पास आधार कार्ड है और साथ में आधार कार्ड के साथ में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है और साथ में आपका बैंक में अकाउंट है तो आप इस कार्ड को बनवा सकते हो। और अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप अपने नज़दीकी csc center जाइए और वहाँ पे अपना थम्स स्कैन करके और आपका जो भी ऑथेंटिकेट है वो आधार कार्ड से हो जाएगा। इस प्रकार से आप अपना श्रमिक कार्ड बनवा सकते हो csc center जाके, अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो। अगर मोबाइल नंबर लिंक है तब भी आप खुद से ही अप्लाई कर सकते हो। e-SHRAM Portal में जाके लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है कि जब भी हम इस कार्ड को ऑनलाइन अप्लाई करते हैं और हम वहां पर जो भी बैंक डिटेल्स ऐड करते हैं तो कार्ड बन जाने के बाद जो गवर्नमेंट है हमारे बैंक अकाउंट से पैसा काटेगी, तो इसका फाइनल आंसर है नो, आपके बैंक अकाउंट से कुछ भी पैसा नहीं कटेंगे। और बेसिकली जो गवर्नमेंट है आपसे बैंक डिटेल्स इसलिए वो मांगती है क्योंकि जो भी आपको फ़ायदा देने वाली होगी डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में पैसा आ जाएगा, चाहे वो राज्य सरकार हो चाहे वो केंद्र सरकार हो, जो भी आपको फ़ायदा देने वाली होगी श्रमिक लोगों को वो डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में पैसा क्रेडिट हो जाएगा। इसलिए गवर्नमेंट आपसे बैंक डिटेल्स मांगती है।